नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ आज वयस्क आबादी के सदस्यों को रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा कमाने का आज रास्ता खोल दिया है। इस कारणवश कितने युवा युवती इस व्यवसाय को करियर के ऑप्शन के तौर पर चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है और इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा कमाना है। आपकी यह चाह वहां पर पूरी करने वाला वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें बहुत कम दोस्तों जगह में आप लाखों का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। इस सीरीज के तहत दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कि सिर्फ 12 गुंठा जमीन हो, यानी 12,000 स्क्वायर फीट की जमीन हो, तो उसमें देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय करके आप आसानी से दोस्तों हर माह 25 लाख का मुनाफा कमा सकते हो। लेकिन इसके लिए क्या करना है, कैसे करना है, पूरी बातें समझ कर लेने के लिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आया तो लाइक कीजिए। किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को ज़रूर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूँ। दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, देसी मुर्गी पालन की एक अद्भुत संकल्पना कि सिर्फ 12 गुंठा जमीन हो, यानी आपके पास सिर्फ 12,000 स्क्वायर फीट के जमीन का वहां पर प्रबंध हो, तो आप इतने कम जमीन से भी दोस्तों हर माह 25 लाख का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। लेकिन 12 गुंठा जमीन में हमें किस तरह से देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय करना है, 12 गुंठा जमीन में किस तरह से फार्म डेवलप करना है दोस्तों, कि जिस माध्यम से हमें आसानी से मिलेगा हर माह 25 लाख का मुनाफा। देखिए तो दोस्तों इसके लिए पहले 12 गुंठा जमीन को अपनाइए, उसमें दोस्तों 5 गुंठा जमीन में पूरी फेंसिंग कर लीजिए, बाकी 7 गुंठा जमीन में फेंसिंग कर लीजिए। और जो 7 गुंठा जमीन है दोस्तों उसमें से वहां पर 2-2 गुंठा जो जमीन होगी वह दो दो हजार स्क्वायर फीट के जमीन को शेड कर दीजिए और एक 3000 स्क्वायर फीट का अलग से आप फेंसिंग कर लीजिए। और इस 5 गुंठा जमीन में से दोस्तों 4 गुंठा जो जमीन है उसमें दोस्तों आप सहजल नहीं तो अमरूद के पौधे आठ बाय पांच पर लगा दीजिए, ताकि 100 पौधे बैठेंगे तो हमारी मुर्गियों को छांव मिलेगी, फीड मिलेगा, औषधियां मिलेगी, जिससे हमारा उत्पादन बढ़ेगा और आमदनी अलग से होगी वह अलग। तो इस तरीके से प्रबंध करने के बाद दोस्तों एक साइड पर आपको 20 बाय 50 का यानी यहां पर दोस्तों 50 फीट लंबाई और 20 फीट चौड़ाई का शेड बनाना होगा। अभी यह शेड बना दिया तो आगे का काम क्या है, तो इसमें सामने से तीन बाय सात का दरवाजा लगा देना है दोस्तों। बाकी आपको वहां पर जो है दोस्तों चार तरफ चार एंगल को गाड़ कर दोस्तों मजबूत करना है। नीचे पीसीसी, साइड से जीरो साइज की जाली, ऊपर से सीमेंट नहीं तो टीन का पतरा इस्तेमाल करना है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों एक ऐसा प्रबंध करना है कि परिंदा भी पर ना मार सके, ऐसा शेड जहां पर बारह माह गर्मी सर्दी और दोस्तों बरसात हो, उसकी कुछ भी दिक्कत हमारी मुर्गियों को नहीं होनी चाहिए। एक से बढ़िया एक शेड वाला वीडियो वीडियो गैलरी में है दोस्तों हमारे, जाकर देखिए। और देखिए दोस्तों यहां पर सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, हमें शेड का प्रबंध किस तरह से करना है ताकि कम से कम जगह में ज्यादा से ज्यादा मुर्गियां बैठे। इसलिए दोस्तों हमें दरवाजा छोड़कर दोस्तों बाकी सभी तरफ से पौन फीट जाली को छोड़ के अगली तरफ दोस्तों वहां पर 2 फीट, 4 फीट, 6 फीट, 8 फीट पर 1 इंच का आड़ा चौरस पाइप डालना है दोस्तों। इस पाइप पर डालने का फायदा क्या होगा कि हमारी मुर्गियां हवा में भी बैठ पाएगी। और हवा में कितनी बैठेंगी, 20 फीट का आड़ा पाइप है तो उस पे 30 मुर्गियां, एक साइड से 4 पाइप 30 गुना 4 यानी 120, अपोजिट साइड को विरुद्ध दिशा में 120 यानी 240 दोस्तों। उसके बाद जिस तरफ से 50 फीट की लंबाई है वही उस तरफ से 75, 75 गुना 4 यानी दोस्तों यहां पर तो आपके आसानी से 300 मुर्गियां बैठेंगी। सामने वाली तरफ 300, यहां पर देखिए 600 यानी 600 प्लस 240 यानी 840 मुर्गियां बैठने में कोई भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद सिर के ऊपर भी दोस्तों वहां पर पाइप लगवा सकते हैं आप 20-20 फीट का फीट के, तो वहां पर 23 पाइप बैठेंगे। एक, एक पाइप पर 30 मुर्गियां, 23 गुना 30 यानी 690, यानी आसानी से देख लीजिए दोस्तों यहाँ पर आपकी 1530 मुर्गियां पाइप पर बैठ जाएंगी। सामने वाली तरफ दरवाजा है वहां, उसकी वजह से वहां पर पाइप तो नहीं बैठेंगे, इसलिए 30 मुर्गियां वहां पर कम हो गई तो पंद्रह से पंद्रह सौ मुर्गियां आसानी से दोस्तों ये साइड वाले पाइप और सिर के ऊपर के पाइप पर यहां पर बैठ जाएंगी। उसके बाद दोस्तों निचली साइड पे तो 1000 मुर्गियां बैठना तकरीबन तय है, यानी 2500 मुर्गियां बैठने के लिए प्रबंध है, लेकिन इतनी मुर्गियां नहीं बिठानी है हमें, सिर्फ 2000 मुर्गियां और 300 मुर्गे बिठाने हैं ताकि हमारा काम हो जाएगा यहाँ पर 100% संपन्न। तो देखिए दोस्तों, इस हिसाब से यहाँ पर आप देखोगे तो आपको इंक्यूबेटर लेना है। इंक्यूबेटर किस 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 प्रकार से लेना है तो दोस्तों देखिए, चूजे आप मुर्गी के नीचे अंडे रखकर निकालेंगे तो फायदा नहीं होगा। आपको 2000 मुर्गियां संभालने से वहां पर 900 अंडे प्रतिदिन प्राप्त हो गए दोस्तों। इन 900 अंडों को आपको जमा कर करके कर करके दोस्तों वहां पर क्या करना है, अपने इंक्यूबेटर में डालना है। 900 देती है, मैं 100 वहां पर माइनस करता हूं कि आठ ही, 800 ही मुझे मिलेंगे। यानी एक माह में मैं यहां पर तकरीबन 24,000 दोस्तों अंडों को इंक्यूबेटर में डालूंगा। 24,000 अंडों को यदि मैं इंक्यूबेटर में डालता हूं तो इस माध्यम से मुझे मिलने वाला जो रेशो होगा वो 18,000 चूजों का होगा। 18,000 चूजों को मिलने के बाद दोस्तों इन चूजों को मैंने जो 2000 स्क्वायर फीट का अलग से शेड रखा है उसमें डालकर मैं ब्रूडिंग करूंगा। उसके बाद एक माह के चूजे होने की परिस्थितियों में इसमें से 9,000 चूजों को बेच देना है। 9,000 चूजों को बेचने के माध्यम से 100 रुपए के हिसाब से तो आपको वहां पर जो है दोस्तों रेट मिलेगा। 30 रुपए का खर्चा छोड़ दे तो 70 की तो आमदनी हो जाएंगी। यानी दोस्तों यहां पर बहुत ही आसानी से आपको 6,30,000 का 100% मुनाफा मिल जाएगा। अभी यह मुनाफा मिलेगा, लेकिन मुझे क्या कहना है कि हम जो 18,000 है उसमें से 1000 चूजे मर गए ऐसा पकड़कर चलते हैं। यानी हम क्या करते हैं दोस्तों कि यहाँ पर सिर्फ 8,000 जो होंगे दोस्तों वह एक माह के चूजे बेचेंगे, तो हमें पूरा शुद्ध मुनाफा होगा 5,60,000 का। ऊपर के 60,000 भी छोड़ दिए देते हैं तो 5 लाख का मुनाफा होगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों वो ब्रूडिंग वाले चूजे हैं, एक माह के होने के बाद ही मैंने जो दूसरा शेड बनाया है जहां पर ऊपर से नेट है और खुली हवा है, वहां पर 1 से लेके 3 माह तक संभालना है और 3 माह के बाद शेड नंबर 3 नहीं तो फेंसिंग में छोड़ देना है ताकि फिर का खर्चा घट जाएगा। इस माध्यम से दोस्तों यहाँ पर आसानी से हमें 9000 मुर्गी और मुर्गे 6 माह के बाद बिक्री के लिए मिलेंगे। एक मुर्गी कम से कम 400 में, एक मुर्गा कम से कम 500 में, औसत 450। इसमें से 150 रुपए का खर्चा लगता है एक चूजे को बड़ा करने तक, वो खर्चा माइनस कर दे तो 300 का तो शुद्ध मुनाफा होगा। 300 के शुद्ध मुनाफे में से हम यहाँ पर जो है दोस्तों 50 रुपए छोड़ दिए देते हैं। 50 रुपए यहां पर छोड़ते हैं तो 250 का शुद्ध मुनाफा होगा दोस्तों। 250 गुना दोस्तों यहां पर 9000 मुर्गी प्लस मुर्गे यानी 22.5 लाख रुपए की पूरी होगी दोस्तों यहां पर राशि।
और साढ़े बाईस लाख रुपए होंगे दोस्त यहाँ पर छह माह के बाद मिलेंगे, लेकिन आपको दोस्तों वहां पर हर माह मिलेंगे। इसमें से ऊपर के दो लाख पचास हजार भी छोड़ दीजिए, यानी आप मुर्गी और मुर्गे बनाकर छह माह के बाद प्रति माह कितना मुनाफा का कमाओगे? कम से कम बीस लाख। और साथ ही साथ में एक माह का चूजा बेचकर कमा रहे हो पांच लाख, यानी बीस लाख प्लस पांच लाख यानी पच्चीस लाख। दोस्तों मुझे बताइए क्या गलत है? क्या एक माह का चूजा सौ रुपए में नहीं जाता है? क्या एक मुर्गी अंडों वाली चार सौ में, मुर्गा पांच सौ में नहीं जाता है? सभी अगर बातें सही सच हो तो दोस्तों आप क्यों पीछे हैं? क्यों दोस्तों दस बारह घंटों तक वहां पर सात आठ हजार के लिए काम कर रहे हो? अपनों के साथ अपने गांव देहात में भी दोस्तों आप लाखों का मुनाफा कमा सकते हो। यदि आपके पास भी दोस्तों बारह हजार स्क्वायर फीट की जगह हो तो आप पच्चीस लाख का मुनाफा आसानी से कमा सकते हो देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय करके। और इससे आधी जगह होगी छह हजार तो आप साढ़े बारह लाख कमाओगे। तीन हजार स्क्वायर फीट होगी तो दोस्तों आप सवा तीन लाख कमाओगे। लेकिन दोस्तों ऐसी बहुत सारी संकल्पनाएं मेरे पास है जिनके साथ जुड़ते हुए कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग, विकलांग व्यक्ति, वयस्क आबादी के सदस्य मेरे साथ जुड़ते हुए आज लाखों का मुनाफा पा रहे हैं। दोस्तों आप क्यों पीछे? क्या आपको पाना नहीं है मुनाफा? क्या आपको नहीं बनना है मालिक? क्या आपको नहीं कमाना है शुद्ध मुनाफा लाखों में? अगर हाँ तो दोस्तों अंधेरे में जो छोड़ा गया तीर कभी लक्ष्य को भेद नहीं सकता है। और आपका लक्ष्य यदि लाखों का मुनाफा कमाने का होगा दोस्तों तो तीर मार्गदर्शन में होना चाहिए। मार्गदर्शन करने के लिए मैं तैयार हूं। लाखों का मुनाफा कमाने के लिए सिर्फ पांच सौ रुपए का मासिक शुल्क लूंगा और उस पे दोस्तों आपको एक माह यानी वहां पर आपको मार्गदर्शन करूंगा, जिससे आपका दोस्तों वहां पर लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता हो जाएगा खुला। क्या दोस्तों आपको करना है रजिस्ट्रेशन? क्या आपको भी लाखों का मुनाफा कमाना है? तो जुड़ जाइए ऑनलाइन क्लासेस के साथ। संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर संपर्क करने से भारतवर्ष का हर मुर्गी पालक भाई आप कमा सकेगा लाखों का मुनाफा। लेकिन कैसे संपर्क करके देख लीजिए, वहां पर बातचीत आपकी और मेरी हो जाएंगी, मैं विस्तार से आपको पूरी जानकारी दे दूंगा। तो दोस्तों कैसी लगी संकल्पना? 12000 स्क्वायर फीट से आप कमा सकते हैं हर माह 25 लाख का मुनाफा। यदि कोई दिक्कत हो, समस्या हो तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद तो आया ही होगा, वीडियो लाइक कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा।
यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटे आएंगे, इस घंटी को टच करते ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।